हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? Welcome back to my channel. तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म आलू मेथी के पराठे, जो अक्सर हम सर्दियों में खाते हैं। ये देखिए गाइस, आलू मेथी के होटल जैसे पराठे मैं आपको घर में बहुत ही इजीली तरीके से बनाना बताऊंगी कुछ टिप्स के साथ। तो आइए बनाते हैं गर्मा गर्म आलू मेथी के पराठे। तो गाइस, सबसे पहले मैंने लिया है एक बाउल आटा। आटे को हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ऐसे गूंद लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमने इसका गीला थोड़ा इसका एक डो बनाएंगे। अक्सर जब हम पराठे बनाते हैं आलू के, मेथी के या गोभी के, तो आटा जो हो गाइस ढीला ही होना चाहिए थोड़ा। ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार है। अब हमने इसको पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ढककर रेस्ट के लिए रख देना है कि हमारा डो बढ़िया से तैयार हो जाए। इधर गाइस हमने लिया है 500 ग्राम मेथी। मेथी को हमने बढ़िया से ये देखिए धोकर अब बारीक बारीक हमने इसको काट लेना है। इसके बाद हमने एक फ्राई पैन रखा है, इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तेल हमारा गरम हो गया है गाइस। इधर मैंने आठ दस कलियां लहसुन की बारीक मैंने काट लिया है, ये मैंने तड़के में डाल दिया है। लहसुन को हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है गाइस। अब हम इसमें डाल देंगे पाँच छः कटी हुई बारीक हरी मिर्च। हरी मिर्च कम या ज़्यादा आप अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। हमने इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। एक मिनट चलाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई मेथी। हमने बारीक बारीक मेथी को काट कर अब अब हमने इसमें डाल दिया है। बढ़िया से हम इसको अब मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालकर हम इसको ऐसे मिक्स कर लेना है।
मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे ये चार पांच कटे हुए आलू। आलू और मेथी के मिक्स पराठे बहुत ही गाइस स्वादिष्ट बनते हैं। इसको हमने ज़्यादा नहीं पकाना है, पाँच मिनट चलाने के बाद अब हम इसको ढक्कन लगाकर ऐसे पकाना है कि बढ़िया से आलू जो हमारे कच्चे हैं बढ़िया से पक जाएं। ये देखिए आलू हमारे बढ़िया से बनकर तैयार हैं, ये बढ़िया से पक चुके हैं। अब हम इसको गैस को बंद कर देना है और ठंडा होने के लिए मिक्सर को रख देंगे। इधर हमने गैस के ऊपर तवा रख दिया है गरम होने के लिए। ये देखिए आलू और मेथी को मैंने बढ़िया से मैश कर लिया है, बारीक बिल्कुल कर लेना है गाइस। इधर हमारा आटे का डो पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए बढ़िया से बनकर तैयार है। अब हमने एक आटे की ये देखिए लोई लेनी है। आप चाहें तो अपने अनुसार छोटी या बड़ी लोई बना सकते हैं। ऐसे हमने करके इसको ये देखिए आटा लगाकर बढ़िया से इसको ऐसे थोड़ा बड़ा बना लेना है। ऐसे करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे ये मिक्सर आलू मेथी का। ये आप मिक्सर डालकर इसकी सील को हमने बढ़िया से ये देखिए सील कर देना है कि हमारी ये जो सील है बढ़िया से बंद हो जाए। ये देखिए धीरे धीरे ऐसे करते हुए हमने फिर से इसमें आटा लगाकर हल्के से बेलने से हमने इसको बेलना है गाइस, ज़्यादा हमने इसको नहीं बेलना है। ये देखिए बढ़िया से ये बनकर तैयार है। ये बिल्कुल भी गाइस टूटेगी नहीं। इधर हमारा तवा गरम है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऊपर से हम इसमें ऐसे तेल डाल देंगे। तेल डालकर अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने पराठा बेल रखा है। तवा हमारा गरम हो गया। अब हम इसमें ये देखिए तवे के ऊपर हमने पराठा डाल दिया है।
गैस की आँच को ना तो तेज होनी चाहिए, ना ही कम, मीडियम आँच में हमने गैस को रखना है। अब हम इसको ये देखिए पलट देंगे एक तरफ। अब हम इसमें लगाएंगे ये, अब हम इसमें लगा देंगे रिफाइंड। आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं गाइस। ये देखिए धीरे धीरे चम्मच से प्रेस करते हुए ये हमारा पराठा बढ़िया से प्रेस करने से फूल जाता है। ये देखिए गाइस, गर्मा गर्म हमारे आलू मेथी के पराठे बनकर तैयार है। अब हमने ऐसे ही आटे की लोई लेकर ऐसे ही प्रेस करते हुए हाथ से ऐसे ही हमने इसको स्टफिंग डालकर हमने बढ़िया से इसको बेल कर तैयार कर लेना है। सभी पराठे को हमने ऐसे ही बना लेना है। पराठे बनाते वक्त बस गाइस इस बात का ध्यान रखें, जो आटे का डो हो वो थोड़ा सा गीला होना चाहिए कि हमारे पराठे जल्दी से बन जाएं और ये टूटे नहीं। गीला होने से डो हमारे जो पराठे हैं वो टूटते नहीं।
ये देखिए गाइस गर्मा गर्म आलू मेथी के पराठे बनकर तैयार हैं। मैंने आपको बहुत ही ईजिली तरीके से होटल जैसे घर में पराठा बनाना बताया। ये गाइस बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आप इसको अक्सर सर्दियों में ज़रूर बनाइए आलू मेथी के पराठे। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं गाइस, इसको बच्चे बहुत ही शौक से खाते हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो गाइस मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। खाते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.